हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं neeraj और आप देख रहे हैं an helping को। तो फ्रेंड्स, an helping में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं फ्रेंड्स sbi फाइल के बारे में। sbi जो पासबुक होता है, तो फ्रेंड्स जो csp चलाते हैं उनका एक समस्या होता है कि पासबुक कैसे प्रिंट करें। तो वहाँ से एक्चुअली पासबुक तो देता नहीं है, इसी वजह से अपने से ही पासबुक आपको प्रिंट करना होगा। तो अगर साइबर, आप भी अगर कोई साइबर कैफे वाले अगर कोई खाता खोल के जीरोक्स करके निकाल के दे देता है तो उनका एक पासबुक टाइप का एक बनाना पड़ता है, ठीक है। और वहाँ पे एक फ़ोटो सिग्नेचर करके वहाँ पे लगा दिया जाता है ताकि एक लगे कि हाँ एक पासबुक है, ठीक है। तो उसी फाइल को हम आप, आप लोगों के बीच आपको बनाने का बताएंगे कि कैसे आपको बनाना है। अगर बना बनाया चाहते हैं आप तो आप, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको एक साइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जाके परचेज कर सकते हैं। या फिर आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो वहां से आपको फाइल मिल जाएगा, जो कि कुछ चालीस रुपये जो कि आपको पेमेंट करना होगा। आपको फ्रेंड्स यहाँ पे जो फाइल में चाहिए वो मिल जाएगा। आपको फोटोशॉप के फाइल चाहिए, फोटोशॉप के फाइल मिल जाएगा। अगर एक्सेल का फाइल में आपको एडिट करना है तो एक्सेल का फाइल मिल जाएगा। अगर कोरल ड्रॉ का फाइल चाहते हैं तो कोरल ड्रॉ का फाइल मिल जाएगा। अगर इसमें से किसी में आप चाहिए तो आपको मिल जाएगा। अगर आप ये सोचते हैं कि फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम खुद से बनाएं तो आप खुद से बना सकते हैं अगर बनाना चाहे तो। तो फ्रेंड्स देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अभी हम फिलहाल फोटोशॉप को फाइल खोल लेते हैं। आपको फोटोशॉप में फाइल में कुछ भी करना की ज़रूरत नहीं है, आपको एक अमूमन छोटा सा एडिट करना होगा जो कि आपका डिटेल है वो डिटेल भर रहा है, वहाँ पे आपका एक पासबुक जनरेट हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे स्क्रीन पे, यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये sbi का जो कि पासबुक है, एकदम कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अगर आप CIF नंबर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे हटाकर यहाँ पे कोई भी जो भी आपका CIF नंबर है वो डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अकाउंट नंबर पर क्लिक कीजिएगा, अकाउंट नंबर हटा सकते हैं। और उसके बाद IFSC कोड, नाम, सारा कुछ एडिटेबल है, यहाँ से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। अगर आपको फोटोशॉप का फाइल चाहिए तो, अगर यहाँ पे आपको कोरल ड्रॉ का फाइल चाहिए तो फ्रेंड देख का, देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कोरल ड्रॉ का फाइल है जो कि अभी ओपन हो रहा है। यहाँ पे कोरल ड्रॉ का फाइल है, ये आप एडिट कर सकते हैं। इसमें भी सेम उसी प्रकार से एडिटेबल रहेगा जो कि आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे टेक्स्ट लीजिएगा और टेक्स्ट में जो भी एडिट करना है वो एडिट कर पाइएगा। तो फ्रेंड्स ये आपका फाइल हो गया। अब फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं, अगर एक्सेल का फाइल लेना चाहते हैं तो एक्सेल में हम खोल के दिखा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स एक्सेल में भी सेम खुल रहा है, यहाँ से भी आपका जो भी है फाइल, जो भी एडिट करना वो एडिट कर सकते हैं, नाम वगैरह सब कुछ एडिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये फाइल चाहिए तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करेंगे, वहाँ से आपको फाइल मिल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।